सब्सक्राइब नाओ और प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिस अपडेट पूरे 18 अपड़ाई 700 श्लोप पढ़कर उनको आज की जनरेशन के हिसाब से स्टुडेंट के हिसाब से बिजनिसमेन के हिसाब से अपने करियर में अपनी लाइफ में अपने रिलेशनसीट में और अपनी प्रॉब्लम्स में कैसे यूज करते हैं वह बताया दोस्तों मैं यहाँ पर पूरे 18 चेप्टर कवर करूँगा और कोई भी चेप्टर शुरू करने से पहले मैं आपको यह बताऊँगा कि उसमें आप क्या सीखने वाले हैं फिर उस चेप्टर को शोट में समझाँगा और उसके बाद उससे सीखने वाली चीजों को लिटेल में समझाँगा अगर आपको यह जानना है कि आखिर भगवान को खुद ग्यान देने की जरुद क्यों पड़ी ये पांड़व और कोरव कौन थे और इस महाभारत के युद्ध की शुरूआत कैसे हुई तो आप मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं मैं उसका भी वीडियो आपको अलग से दे दे दूँआ तो चलो अब मैं आपको सीधा ले चलता हूँ कुरुक्षित्र के युद्ध के मैदान में जहां पर पांडव और कोरव युद्ध करने के लिए आमें सामने खड़े हैं भागवत गीता अध्याई एक सेना का निरिक्षन दोस्तों गीता की पहले अध्याई से आपको यह सीखने को मिलेगा कि यह सी कौन सी सबसे पहली चीज़ है जो आपको लाइफ में आगे बढ़ने से रोकती है बले ही आप में बहुत नौलेज हो आप में बहुत काबियत हो लेकिन उसे एक चीज़ की वज़़ से आप सही डिसीजन नहीं लेपाते हैं और अपना काम नहीं कर पाते हैं इसके साथ साथ सपने से हाकिकत में इंसान कैसे बदल जाता है वह है भी हम जानेंग जानेंगे कौरवों में दुर्योधन बहुत खुश हो रहा था उसके पास बहुत बड़ी सेना थे भिष्म पिता में थे गुरु द्रोनाचारिय और गुरु क्रपाचारिय जैसे बड़े बड़े योता थे पांडवों की सेना में अरजुन, भीम सहीद, पांचो पांडव, भगवान क्रिश्म, अभिमन्यू, द्रोप्ति के पांचो पुतरा दी थे अब यह युद्ध पूरी तरह से पारिवारिक युद्ध ही था, पांडवों और कौरवों के लिए गुरु द्रोनाचारिय और क्रपाचारिय दोनों एक ही थे, दादा भिष्म भी एक ही थे, साथी साथी पांडवों और कौरवों दोनों खुद भी चचेरे भाई थे, ल पाकी में ये देख सकूँ कि मुझे किन्द को बारना है। मैं अपने ही लोगों को युद्ध में नहीं मार सकता। मुझे इस राच्चे के लिए तो क्या अगर को तीनों लोग भी दे तो भी मैं ऐसा युद्ध नहीं करूँगा जिसमें मुझे अपनों को ही मारना पड़ी। इस तरह से अर्जुन पूरे दुखी होकर और खुद को कोस्ते हों अपने धनुश को छोड़ कर रत में वापस जाकर बैठ करूँगा। दोस्तों गीता के इस फर्ष्ट सेप्टर से हमें यह सीकने को मिलता है कि वास्थिक्ता सोच से अलग होती है। हमें नहीं पता होता है कि जब हम कोई काम करने का इरादा लेकर जा रहे होते हैं तो वहाँ पर क्या हो सकता है जब हम किसी बूरी चीज़ का सामना करते हैं तो हम सही हम खो बेटते हैं और घबरा जाते हैं और घबरा जाने के बाद हम हमारा ही असली रूप हो जाती है भले ही अरजुन युद्ध कलामे मास्टर थे और भले ही वो युद्ध करने के लिए मैदान में तन्हों सुखा कर चले आए लेकिन युद्ध सिर्फ फत्यारों के चलाना जाने से नहीं होता उसके लिए इरादे भी चाहिए होते हैं मैदान में आकर अरजुन को अपनी ड्यूटी से ज़्यादा फैमली और धुरूवों से मौह होता है और उससे फिर वो दुखी होगए वो युद्ध करने का डिजिजन नहीं ले पाए इससे यह भी सीखने को मिलता है कि जिन्दगी में हमें हमारा कर्म करने से सबसे पहले रोकने वाला कोई होता है तो वो है हमारा मौह यानि की अटेज्में आप सुबह जल्दी उट सकते हो लेकिन आपको नीम दोरा रस्य का मौह होता है अरजुन एक शत्रिय थे और युद्ध करना ही उनका काम था और वो युद्ध करने में बहुत अच्छी तरह से प्रेंड भी थे लेकिन वो अटेज्मेंट में आकर अपना कर्म भूल भूल इसलिए अगर लाइप में आपको चुनोतियों से लड़ना है तो आपको अपने अटेजमेंट को सेकरिपाइस करना आना चाहिए दोस्तो इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हो मानलो आप किसी से बहुत प्रेंड करते है लेकिन वह मनुस्य आपके प्रेंड की कदर नहीं कर ऐसे मैं आपको उसका प्रेंड पाने का भूह independence क्योंकि attachment किसी भी तरकाओ, जब तक वो है, आप अपनी life के अरजुद नहीं बनपाओगे। भागवत गीता अध्याय 2, गीता का स्थार दोस्तों गीता के दूसरे अध्याय से हमें emotional stability, आत्मा, म्रत्यू, फुनर जन्र, decision making के बारे में सेखने को मिलता है और गुसे का सबसे बड़ा region और उसका solution क्या है, कैसे आप किसी भी condition में खुस रह सकते हो, और मेहनत कैसे करते हैं, यह भी आपको सीखने को मिलेगा जब अरजुन ने युद्ध करने से मना कर दिया, तब सार्थी स्री किष्टन ने अरजुन से कहा, कि अरजुन ये तुम्हें अचानक से क्या हो गया, जिस तरह की कमजोर बाते तुम बोल रहे हो, वो तुम जैसे महानी होता कि मुझसे बिल्कुल अच्छी नहीं लगए, इसलिए अपने इस मन की कमजोरी को छोड़ कर, युद्ध के लिए वापस खड़े हो, अरजुन बोले, कि मैं किस तरह से अपने ही गुरुजी दुरोना चारी है, वो दादाजी भिसम पिता मैं को मारने के लिए अपना दुन चला सकता, क्योंकि ये तो मेरे लिए हमेसा से इस युद्ध को करने से अच्छा है कि मैं बिखारी बन जाओ, क्योंकि अपनों को ही मारूँगा तो जीत मैं भी मेरी हार ही, मैं सही और गलत को नहीं समझ पार, इसलिए मेरा मार्दशन करो क्रिश्न, श्री क्रिश्न मुश्करा कर अरजुन को देखने रखने लगे, भले को इनसान उनसे कुछ मांगे, और वो देहिना, ऐसा भी कभी हो सकता है, यहीं से शुरू होता है भागवत गीता का वो ग्यान, जो आपको भी अरजुन बन कर ध्यान से सुनना और समझना चाहिए, श्री क्रिश्न बोले, कि अरजुन, ये तुझे अचानक से क्या होगे, त इन सब लोगोंगा और तुम्हारा भी, पिछला जनल भी था और अगला जनल भी होगे, इसलिए जैसा तुम सोचकर दुखी हो रहे हो, वह ग्यान तुम्हारा अधुरा है, और रही बात, इनकी ब्रत्यू का तुझे पाप लगनेगी, तो ये समझे ले, इनको मारने वाला तु नहीं, बल्कि मैं हूँ, तु तो इनकी मौत का सिर्फे कारण है, और ये लोग मरने के बाद भी मेरे ही पास आएंगे, क्योंकि ये लोग शरीर नहीं हैं, बल्कि आत्मा है, और आत्मा को किसी भी तरह से नष्ट नहीं किया जासे, आत्मा तो अगले जनल के लिए इस अगलान को जिन्दा कर सकता है, अगर तु मरे हुए को जीवन नहीं दे सकता, तो जीवित को भी नहीं मार सकता, क्योंकि जीवन देने वाला भी मैं हूँ, और मारने वाला भी मैं हूँ, और इनकी मौत मैंने तेरे ही हातों लिए, और अरजुन, अगर तुझे ऐसा लगता है कि आत्मा भी मरती है तो ये जान ले कि आत्मा जैसे जन्द लेकर मरती है वैसे ही मरने के बाद प्रकर्टी का चक्र पूरा करने के लिए उसको फिर से जन्द लेना पड़े है इस प्रकार से भी आत्मा नश्ट नहीं हुए और जब प्रकर्टी ऐसे ही चलती है तो भला इसक्षत्री को जीवन में युद्ध करने का उसर प्राप्त होता है वो ना केवल भागेशाली है बलकि उसका तो धर्म और कर्म ही युद्ध करना है और अगर तुने ये युद्ध नहीं किया तो इसका मतलब यह होगा कि तुने अपना धर्म और कर्म अच्छी तरह से नहीं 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 बाया और इसलिए तेरे नाम के साथ कलंग जुड़ जाए और तेरे जैसे अरजुन के लिए तो कलंग उसकी मौत से भी बढ़ा है जो लोग तुझे बहुत सम्मान दिया करते ते ते वही लोग तेरी बहु जिससे या तो तु युद्ध में मारा जाकर मेरी ही शरण में आएगा या फिर विजयता बनकर धर्ती पर ही सुख भूँगे है अरजुन तुमने आज तक जितना भी सीखा है वो मेरे इस ग्यान के आगे बहुत छोटा है तुम काम करने के पहले ही उसके परिणाम के बारे इस बात पर अरजुन ने श्री किष्ण से सवाल किया कि आपने मुझे अपने विचारों को इस्तिर यानि कि अपने एमोशन सोट को कंट्रोल करने को कहा है तो यह मैं कैसे गरूँ इस पर श्री किष्ण बोले कि जो व्यक्ति अपने मन की सभी इच्छाओं और अपने सभी कर्मों के फल के बारे में सोचना बंद कर देता है वही इस्तिर बुद्ति कहला था ऐसे व्यक्ति को ना तो खुद के साथ बुरा होने से दुख होता है और ना ही किसी अच्छे काम में खुशी होता है जिसके मन से हर प्रकार का डर भाउना और क्रोध नस्थ होगे हैं जो असुप के चकर से बाहर निकल गया है जो इस प्रकार से अपनी इच्छाओं को वस में कर लेता है जैसे कोई कच्छुआ खुद को खुद में ही समेट लेता है उस मनुष्य की बुद्धी स्थिर हो जाती है क्योंकि अपनी इच्छाओं के बारे में सोचते रहने से हमें व और फिर वो अपना कर्म और धर्म भूल कर खुद ही अपनी इस्तिती से नीचे गिर जाता है परन्तु अगर कोई अपनी इच्छाओं को वश में करके उनका गुलाम नहीं होता तो उसका अंतरमन्द शुद्ध रहता है और उसके दुख का अंत हो जाता है और जब शांती ही नहीं पाएगा तो वो खुश कैसे रहेगा बना उसकी हालत तो उस नाओ की तरह होती है जिसको उसकी च्छाओं की हवा किसी भी दिशा में वहा करके ले जा सकते है इस्तिर बुद्धी वाला प्राणी तो उस समुद्धर की तरह है जिसमें चाहिए चितनी ही नदियां आके मिले फिर भी उसको कोई फर्क नहीं पड़ दो और इसी तरह का इस्तिर गुद्धी वाला प्राणी मर्ट्यू के बाद मेरी ही शरण आता है दोस्तो अब आते हैं इस चेप्टर के मिनिंग पर आप मेंसे बहुत सारे लोगों जो अपने प्रियजनों को खो देते हैं और आज तक आप लोगों मेंसे जिसने भी अपने प्रियजन को मर्ट्यू के द्वारा इस संसार से नहीं खोया उसको भी यह जानने ना चाहिए कि उनकी जिन्दगी में भी उनके किसी सबसे प्रिय है यहां तक की खुद की भी मौत एक दिन जरूर हो लेकिन इससे उदास होने की कोई बात नहीं क्योंकि खुद भगवान नहीं का कि हम अपने जन्म से पहले वी इस दुनिया में नहीं थे और मौत के बाद भी नहीं रहें लेगिन उस समय हम किसी ना किसी रूप में इस ब्रहान में जरूर रहें और इसलिए हमें मौत से नहीं ड़रना चाहिए क्योंकि या तो हमारा पुनरजन्म होगा या फिर हम परमात्मा में हमेशा के लिए मिल जाएं और जब सब लोग आखिर में एक ही जगे मिल जाएंगे तो फिर क्या भाओ को और यहीं प्रकटि का नियम भी है और हम कोई शरीड नहीं है जो हमें डरने की जरुवत है हम आत्मा और उसी का अँच है जिसको हम भगवान कहते हैं और अगर हमें बनाने वाला भगवान है तो फिर हमें उससे ही मिलने का प्रेक्ट करना चाहिए ये दुनिया तो मात्रू उस इश्वर का एक माया जाए अब दोस्तों अरजुन डिसीजन नहीं ले पारे हैं जब भी हम कोई डिसीजन लेते हैं तो एक तरफ हमारा अटेश्मेंट होता है और दूसरी तरफ वो होता है जो हमें करना चाहिए और इसी मोह के चक्रम हम वो नहीं कर पाते जो हमारा रियल काम होता है और जो हमें लाइफ में सपलता के रास्ते पर आगे ले जाता है उधारन के लिए अगर आपको घर से दूर पढ़ाई करने के लिए या सबने पूरे करने के लिए घर से दूर जाना पड़ रहा है तो आपको अपने परिवार का मोह छोड़ना पड़ेगा इसी तरह से आपको हर डिसीजन ने यह है देखना है कि आपकी लाइक ने मोह कौन कौन से है और आपके कर्टब के लिए जरूरी क्या है इसके बाद बात करते हैं कि हमारी प्रोग्लम्स का सबसे बड़ा कारण क्या है और उनका सबसे बड़ा सुलूशन भी क्या है दोस्तो हमारी दुखों का सबसे बड़ा कारण है हमारा अपनी इच्छाओं के बारे में सोचना जब हम अपनी इच्छाओं के बारे में सोचते हैं तो समाई बीतने के बाद हम उनको पूरा करने के भी कोशिश करते हैं और जब वो कोशिशे नाकाम हो जाती है तो हमारे अंदर गुस्सा पैदा हो जाती है और गुस्सा ऐसी चीजी जिसको अगर किसी ने शरीर छोड़ने के पहले नहीं छोड़ा तो कभी आप अपने जीते जीखुश नहीं रपाऊगे आप हमेशा अपने आपको समस्याओं से गिरा हुआ ही पाऊगे क्योंकि ये दुनिया तो सिर्फ आपका ही रिफ्लेक्शन है अब आप यहीं भी बोलोगी कि अगर जिन्दक में कोई इच्छा ही नहीं रिखेंगे तो सक्सेस कैसे आसी नासी नाम कैसे कमाएंगे तो दोस्तों इसके वारे में भर्मान किशन ने कहा है कि सबसे पहले आप अपने कर्म को पहचाने यानि कि आपके लिए ऐसा क्या करना जरूरी है जो आपको अपना लक्षे प्राप्त करवाए और उसके बाद सफल होने की निगी दिया ऐससफल होने का डर मन में पैदा किये बिना अपने काम को ऐसे करें जैसे वो काम आप नहीं बलके खुद भर्मान करने और इस तरह से आपकी हिम्मत कभी नहीं तूटे क्योंकि आपको यह लगेगा कि ये काम मैं नहीं बलके मैंन की महनद भावान करने और इस तरह से आपकी हिम्मत कभी नहीं तूटे क्योंकि आपको यह लगेगा ही नहीं कि आप मैंनत करने पागवत गीता अध्यायती कर्म योग दोस्तों गीता के थर्ड चेप्टर में हम जानेंगे कि ऐसी कौन सी दो चीजे हैं जो आपको इस दुनिया में कुछ भी हासिल करके दे सकती है इसमें यह भी जानेंगे कि हम क्या हैं और हमारे अपने मन को अपने काबू में करके अपनी सभी गंगी आदतें कैसे चोड़े और अपनी मन्चाही मंजिल कैसे प्राप्त करे अरजुन बोले हे क्रिशन आपकी बाते सुनके ऐसा लग रहा है कि जैसे ग्यान कर्म से ज़्यादा सही है लेकिन आप तो मुझे संव्यासी बनने की जगर युद्ध करने के लिए बोल रहे हो तो आप ये बताईए कि मैं ग्यान का रास्ता अपना कर संव्यासी बनूँ या कर्म का रास्ता अपना कर युद्ध लरूँ सुनकर क्रिशन बोले इस संसार में मैंने खुदने ही दो तरह के योग बनाए है योग मतलब ऐसा रास्ता जिससे हम अपना जीवान सफल बनाते है उनमें से एक है ग्यानियो और दूसरा है कर्मियो और अरजुन तुम एक मनुश्य हो तुम चाहा करके भी अपने शरीर के कर्मों को पूरी तरह से नहीं छोड़ सकते उधारन के लिए तुमें हर पर सांस तो लेना ही पड़ेगा अगर पेट है तो खाना तो पड़ेगा ही और अगर तुम इन सब को भी शक्ती से रोखना भी चाहोगे तो क्या निश्चित है कि तुम अपने इच्छाओं के बारे में नहीं सोचोगे कहने का मतलब है तुम से जाने अंजाने में कर्म तो हो ही जाएगा क्योंकि तुम मनुश्य हो और तुम तो वैसे खच्छत्रिय हो तुम अपने धर्म से भी बंदे हो इसलिए तुम्हारे लिए सन्यास के रास्ते की जगर कर्म का रास्ता ज़्यादा सही मतलब क्यान योग या सांखे योग की जगर कर्म योग ज़्यादा सही इसलिए तुम यह सोच कर कि यह काम तुम नहीं कर रहे हो बलकि प्रकरती का गुलाम होकर तुमारा शरीर कर रहा है फलकि इच्छा किये बिना अपना करम योग कर क्योंकि अगर तुम अपने आपको खुद के करम का करता यानि करने वाला नहीं मानोगा तो मैं तुमारा करता बनूँगा और जब मैं तुम्हारा करता बनूँ गा, तो तुमए बिना मांगे ही वह सब सुपिधाए, सुख और राज्य देदूगा, जिसकी तुम्हेज़रत हो, बिना महनन किए सुपिधाओं और राज्य का भोग किया, तो तुमे क्षोर कहना हो, और तुम कभी परमात्मा यान के मुझे नहीं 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 जिस तरह से महान लो खाने के लिए नहीं बलकि जीने के लिए खाते हैं उसी तरह से तुम भी परिणाम के लिए नहीं बलकि कल्यान के लिए यह दुकरो हे अर्जुन, तुम मनुश्यों में सबसे बड़े हो, इसलिए जैसा तुम करोगे, ठीक वैसा ही तुम्हारी संतान या आने वाली दुनिया करें, अर्जुन अब तुम मुझको ही देख ले, मैं तो बखवान हूँ, मुझे भला किसी काम को करने की जरूत क्या है, पर मैं इस तो तुम उनको बिना कुछ कहें, सिर्फ अपना कर्म करते का, और ऐसा करने पर वह मनुश्य भी कुछ समय बाद तुम्हारे जैसा ही करने लग जाए, जो व्यक्ति है सोचता है, कि वह कर्म खुद करता है, उससे बड़ा मुर्ख और दुखी इस दुनिया में और कोई नही और ग्यानी लोगों के दौरा ऐसे मुर्खों को कभी नहीं छड़ा जाना चाहिए, इसलिए अरजुन तू भी अपने आपको इस कर्म के बंदन में ना बांद कर, बिना किसी आशा के, दया के, और पच्चतावे के अपना युदु कर, अरजुन खुद का धर्म और कर्म, दूसरों के धर्म और कर्म से ज़्यादा अच्छा समझा जाना चाहिए, बले ही हमारे खुद के धर्म और कर्म के पालन करने में कोई कमी रही रही रही, अरजुन ने फिर सवाल किया, कि अगर मनुस्य उसी परमात्मा का अंस है, तो उससे गल्दियां क्यों हो जाती है, औ उसको क्रोद आता है, और जिस तरह दुहे की वज़े से आग दिखाई नहीं देती, उसी तरह से काम और क्रोद की वज़े से मनुस्यों को अपना धर्म, कर्म और परमात्मा दिखाई नहीं देती, और इसी वज़े से क्रोद और कामनाओं में आकर मनुस्य अपनी इंद्रि इंद्रियों से ज़्यादा सक्थी शाली है मन मन से सक्थी शाली है बुद्धी और बुद्धी से ज़्यादा सक्थी शाली हो तु तु यानि कि तुम आत्मा इसलिए अर्जुन तु अपनी आत्मा से अपनी बुद्धी को वश्मे कर बुद्धी, मन को वश्म करेगी मन इंद्रियों को वश्म करेगे और इंद्रियां शरीर को यानि कि तुम्हारे बुरे करमों को दोस्तों आप Shri Krishnu की कही कई बातों को हम आज की लायड के एसाब से समझते हैं देखो इस दुनिया में रिजल्ट दो ही चीजों से आते हैं ग्यान और कर्ब मिन्स नॉलेज और एक्शन लेकिन दोनों अलग लग आज की दुनिया में हम दोनों चीजों को आपस में रिलेट करके देखें हमारी लिए नॉलेज भी उतना ही जरूभी जितना एक्शन नॉलेज का मतलब यहां नहीं है कि आप सिर्प एक्जाम पास करने क लिए सलेबस को रठते हो बलकि नॉलेज का मतलब यह है कि आप सबसे पहले यह जाए कि आपके गोल्स क्या है आपकी capabilities और आपके issues क्या क्या है और इन सब को मिलाकर goals तक पहुँचने की आपकी planning क्या है ये है आपका knowledge यानि की ग्यानियो इसके अलावा आपको एक और चीज जानी चाहिए कि मेरे भाई आप शरीर नहीं हो आप एक आत्मा हो आपकी आत्मा यानि आप खुद अपने emotions अपनी thoughts और अपनी activities से बहुत उपर हो और अगर आप ऐसा सोचोगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आप 99% नहीं बलकि 100% अपनी problem से उपर उप जाओ इसके बाद इस chapter में दूसरा रास्ता बताया गया है कर्मियो यानि कि आपकी शरीर के actions actions के लिए भरवान ने ये बोला है कि हमें कवें यहनी सोचना जाई कि काम हम कर रहे है और जब हम ये सोचेंगे कि काम नहीं कर रहे है तब इसके दो फाइदे हो एक तो ये कि आप अपनी मेहनत के result को लेकर tension में नहीं रहो और दूसरा ये कि आप emotionally stable होकर अपनी best मेहनत कर पाऊ इसके साथ साथ आपको कभी भी अपने बुरे या अच्छे result को खुद पर लेकर दुख नहीं करना चाहिए क्योंकि स्री किश्न की बातों के अनुसार मनुस्ये को सिर्फ कर्म करने का दिकार दिया हुआ इसके अलावा आप अपनी किसी भी बुरी आदत से कैसे चुट करा पाएं इसको बहुती आसान सब्दों में बताया गया है कि आप अपने आपको उस परमात्मा का ही चोटा सा रूज यानिकी आत्मा समझ़ और आत्मा के ध्यान से अपने ब्रेन को और ब्रेन से अपने मन को काबू में करो और इसके बाद में आपका मन अपने आप आपके सभी फिजिकल सेंसिस यानिकी इंद्रियों को काबू में कर ले और जब आपकी इंदरिया आपके काबू में हो जाएगी तब भूरी आदत छोड़ना तोड़ गया कुछ भी मुश्किल नहीं भागवत गीता अध्याए 4 दिव्य ग्यान गीता के चोथे अध्याए से हम जानेंगे कि भगवान कब और किस रूप में धर्ती पराते हैं जो महान गीता घ्यान में तुझे बता रहा हैं वो मैंने बहुत पहले ही सी प्रफ्यूँ बधाया ही लyty्मा के साथ कि लुप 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 इस पर अरजुन भूले कि हे ख्रिश्नु में कि वर्तमान आजम में हो तो आप बहुत पहले के समय में कर कर सकते हैं श्री कृष्ण बोले कि अर्जुन तुझे नहीं पता कि तेरे और मेरे कितने जनम हो चुके हैं जब जब इस संसार में धर्म का नास होता है तब तब मैं धर्म का नास करने इस धर्ती पर मानव रूप में आता हूं और कर्म करके अपना शरीर यही छोड़ कर कि मैं फिर भी यह नहीं सोचता कि यह मेह बना है इसलिए मनुश्य को भी करम करते समय यह नहीं सोचना जाई कि मैं कर रहा हूं जो मनुश्य किसी भी करम के फल और सुक दुख से परे होकर करम करता है वही सबसे अच्छा है जिसको अपने शरीर पर कोई घबंड नहीं होता उसको वश में रखता है, वही मनुश्यों में सबसे उंचा है, और अर्जुन जो मनुश्य इस धर्ती में खुश नहीं रह पाता, वो परलोप में भी खुश नहीं होता, इसलिए किसी भी मनुश्य को, अपने गुरु को पहचान कर, अपनी इंदियों को जीत कर, अपना लाल जान भी हर अग्यान को मिटा देता है, हमेशा कर्म करने वाला और हमेशा मुझे में श्रद्दा रखने वाला ही मुझे को प्राप्त कर पाता है, इसलिए जिसने भी कर्म योग से सबी कर्मों को, और खुद को अकरता मानते हुए परमात्मा को अर्पन कर दिये, ऐसे निगेटिव एनरजी लोगों में ज्यादा होती है, तब तब भगवान किसी भी रूप में आकर धर्म को फिर से इस्थापित करते हैं, इसमें यह भी बताया गया है, कि अगर किसी से आपको कुछ सीखना है, तो सबसे पहले आपके मन में उसके प्रतिर एस्पेक्ट होनी जाएं कोई लालच नहीं होना चाहिए, और भूरी भावना भी नहीं होना है, और यह नौलज लेना और सीखना हमार लिए जरूरी क्यों है, क्योंकि हम चाहें किसी भी फिल्ड में हो, उब्वियस सी बात है कि हमें उस फिल्ड के गुरूं से ग्ञान तो लेना हो पड़े ह जो इस लाइस में आपके टारेट से और उस लाइस लाइस में आपके परमात्मा से मिला सकता है भागवत गीता अध्याई पांच कर्म सन्यासियो भागवत गीता के पांचवे चैप्टर में हम जानेंगे कि अपने गोल्स को कैसे प्रात्त किया जाता है और किस तरह से हमारा शरीर हम को आलस में बांधने की कोशिश करता है अर्जुन बोले, हे श्री कृष्ण कृष्ण मैं अभी भी यह नहीं समझपा रहा हूं कि मेरे लिए कर्म जदा अच्छा है या कर्मों से सन्यास श्री कृष्ण बोले, देखो अर्जुन बले ही सन्यास और कर्म दो अलग अलग रास्ते हों लेकिन दोनों की मंजिल एक ही है और वो है भगवान जो व्यक्ति अपने मन को बठकने नहीं देता जो कर्म करके भी यह समझता है कि कर्म उसने नहीं बलकि परमात्मा ने किया है और जो सबी जीव जनतों को उसी परमात्मा का हिस्सा मानता है वह मनुश्य मरने के बाद परमात्मा में ही मिल जाता है महान पुरुष अपना हर काम खुद के विचारों को साफ करने और दूसरों का कल्यार करने के लिए ही करते है परमात्मा कभी भी मनुश्यों को बुरा काम करने के लिए नहीं उकसाता बलकि लोग खुद ही अपने क्रोध और मोह में आकर बुरे कर्मों के साथ-साथ उनके फलों का भी निर्मान करते हैं मैं तो बस उनका फलों को वापस देता हूँ इस शरीर को चाहे कितना ही सुख दे दो उसकी इच्छाए तब भी पुरी नहीं होती इसलिए अरजुन तेरे जैसे बुद्धिमान व्यक्ति को शरीर की इच्छाओं में मन में ही लगाना चाहिए इस संसार का असली योगी तो वो है जिसने अपने शरीर का नास होने से पहले अपने क्रोध का नास कर लिया जो संपूर प्राणियों का हित करता है जिसका मन किसी भी कर्म में नहीं बंदता और जो अपने भटकते हुए मन को एक जबह केंद्रित करके परमात्मा को याद करता है वही व्यक्ति सुखी भी है और परमेश्वर सहीत सब का प्यारा गारा भी हे अरजुन ये इंद्रिया मन बुद्धी इच्छा आशा डर और क्रोध ही तेरे दुश्मन है इनका त्याग कर दोस्तो हमारी बोड़ी यानि की शरीर हमेशा रिलेक्स रहना चाता है क्योंकि बाई नेचर शरीर एक निर्जीव जीद ही है अगर उसमें आत्मा ना हो तो लेकिन हम यह सोच लेते हैं कि मैं तो शरीर हूँ ये मेरी आँखे हैं ये मेरे हाथ हैं और अब मेरा शरीर मुझे सोने के लिए बोल रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपका शरीर आपकी भुद्धी पर भारी पढ़ चुका है इसलिए आपको यह समझना होगा कि आप आत्मा हो और इस शरीर को आप अपनी भुद्धी से जिस तरह चलाना चाहोगे वह वैसा ही चलेगा दोस्तों जो रास्ते भागवत गीता में बताई जा रहे हैं वह मनुष्य को परमात्मा से मिला देते हैं और अगर आप इन सब मातों को अपनी लाइफ में उतारोगे तो आप अपने सपनों को तो आसानी से हासिल करी लो जैसे कि कहा गया है कि भगवान की प्राप्ति के लिए मन को वश्मे करना बहुत जरूरी है ठीक उसी प्रकार से आपको अपनी लाइफ में भी मनजिल हासिल करने के लिए मन को वश्मे करना बहुत जरूरी है भागवत गीता अध्याई 6 ध्यान यो भागवत गीता के छटे अध्याई में हम जानेंगे कि एक योगी क्या होता है और योगी कैसे बनते हैं यानि कि आज की लाइफ में बोले तो वह है इंसान जो अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करना चाता है इसके साथ साथ हम यह भी जानेंगे कि क्या होगा अगर आपने इस जीवन में बहुत महनत करी लेकिन तिर भी आपके डेट होने से पहले आपका सपना पूरा नहीं हुआ श्री कृष्णे बोले केवल अपने सांसारी कर्मों को त्यागने वाला ही योगी नहीं होता बलकि जो व्यक्ति करने योगे सब काम को करता हुआ उनके फल का लालच नहीं करता वही असली योगी कहलाता है जो व्यक्ति अपने मन को जीत लेता है तो उसके लिए इस संसार में और कुछ भी इतना जरूरी नहीं होता और जिसका मन जरूर भटकता रहता है उसके लिए इस संसार में कुछ भी पाना आसान नहीं होता क्योंकि हमारा गुलाम मन हमारा मित्र होता है और अगर हम उसके गुलाम बन जाते हैं तो वो हमारा सबसे बड़ा शत्रू बन जाता है जो व्यक्ति अपने मन के और संसार के किसी भी जिचार, वासना या वस्तु से मोहिप नहीं होता और जो मित्र, दुश्मन, महात्मा, पापी, जीव, जन्तु, आदी के प्रती समान दया भाव रखता है वही योगी की असली दिशानी होती है अरजुन और जब इस तरह का योगी भाव आने लगे तो बिना किसी आशा के, बिना किसी भाव के, अपने मन को मित्र बना कर मेरा ध्यान करना चाहिए ऐसा योगी नीद और भोजन भी उतना ही करता है, जितना आउशक हो ऐसा योगी उसी तरह से अपने वचन पर इस्तिर रहता है, जैसे पूरी तरह रुखी हुई हवा में दीपक की लो होती है जब जब भी उसका मन भटके, तब तब उसको उस हिच्छा को वसमे करके फिर से मन को केंद्रित करना चाहिए और जब योगी इस संफोन ध्यान की अवस्ता में आ जाता है, तो बड़े से बड़ा दुख भी उसको उसको उसके स्थान से नीचे नहीं गिरा सकता अरजुन ने कहा, मगर हे कृष्ट, यह मन बहुती चंचल और हटीला है इसको एक जगह पर रोकना हवा को एक जगह पर रोकने की तरह बहुत मुश्किल है श्री कृष्ट बोले, हाँ यह सकते है कि मन को वश्मे करना बहुत कटिन है लेकिन यह भी जान लो, कि बार बार योगा भ्यास और आत्म विश्वास से असंभव को संभव बनाए जा सकता है अरजुन ने फिर पूचा, कि हे कृष्ट, अगर कोई योगी इस तरह से ध्यान केंदित करके योग करे लेकिन अगर अंतिन समय में किसी कारण मस उसका मन भागने लगे तो क्या उसकी पूरी महनित सुनने हो जाएगी श्री कृष्ण बोले, नहीं अरजुन, निरंतर परमात्मा की तरफ बढ़ना हर आत्मा का अधिकार है अगर किसी कारण मस वह योगी आत्मा योग की राह से बिचलित भी हो जाती है तो भी उस्यो योग भरष्ट पुन्य पुरूसों के लोक में कई वर्स सुक और आनन्द मिल जाता है और वहाँ पर वह ध्यान भरष्ट योगी भी सुक में समय बिता कर फिर से किसी कुन्य आत्मा के परिवार में जन्म ले लेता है और इस तरह से उस आत्मा की आत्रा वहीश शुरू हो जाती है जहाँ पर उसमें पिछले जन्म में समाप्त करी थी और इस परकार से उसे एक नया रूप नया जीवन परमात्मा से मिलन के प्रियतन के लिए फिर से मिल जाता है और थार थार उसका पिछले जीवन में किया गया योग बेकार नहीं जाता है लेकिन लगातार प्रियत्न करने वाला योगी इसी जन्म में अपने जीवन चक्र से मुक्त होकर परमात्मा में विलीन हो जाता है एक योगी तपस्वियों और वित्वानों से भी श्रिष्ट है इसलिए अरजुन तू भी योगी बनगी क्योंकि जो योगी ओमें भी परम होता है वह है मेरा भी परम प्रिय होता है दोस्तों हर वो इनसान जिसकी आँखों में कुछ बड़ा करने का सपना है उसको अरजुन की तरही एक योगी बनना चाहिए योगी वो इनसान है जो पूरी तहरे से इमोसनेली बैलेंस लेंस लेंस, न्यूटरल है, जो दूसरों की बाते माइंड नहीं करता है, और हमेशा आपने टार्जेट को पूरा करने के लिए महनद करता है, लेकिन दोस्तों, जिन्दगी का किसको पता, भगवान ना करे की ऐसा हो, कि कोई इनसान उ अपने पूरे होने से पहले ही मर जाए, तो उसकी तो महनद किसी काम की ना रही, और सपने सपने ही रही, पर एक बहुत ही सेक्रेट बात भगवान ने इसा हो, पर आपकी डेथ हो जाए, या सपने के लिए महनद करते करते बूड़े होकर मर जाओ, तो इस केस में, चाहे आपको जीते जी फल मिले या ना मिले, मरने के बाद में आपको स्वर्ग में अपने करमों के नुसार, पूरा सुख मिलेगा, और जब आपके अच्छे करमों का बेलेंस खतम हो जाएगा, तो आप फिर से धर्ती पर जन्म लेकर आओगे, और बाई न श्वम कृष्ण ने योगी के बारे में बताते हुए, इस गीता के छटे चैप्टर के स्लोक नमर 37 से लेकर स्लोक नमर 45 तक यही बात कही है, और ये भी कहा है, कि ये उनके लिए एप्लिकेबल है, जो सच में बहुत महनत करते हैं अध्याय साथ, भगवान का ग्यान, भागवत गीता के साथवे चैप्टर में बताया गया है, कि इश्वर की से इस संसार को चलाते हैं, इश्वर को कौन से भक्त बहुत अच्छे लगते हैं, इंसान भगवान को क्यो नहीं जान पाता है, भगवान कृष्ण बोलते हैं, कि कोशिश करता है और ऐसे हजारों कोशिश करने वालों में से कोई एक ही मुझे बहुत समर्पन के साथ प्रेम करता है मेरे दो रूप है एक जड़ रूप यानि की जिसमे प्रत्व, अगनी, जल, वायू और आकास के साथ-साथ मन, बुद्धी और एहंकार है वही दूसरा चैतन रूप जिसमें इस रष्टी का चक्तर है समय को भी मही चलाता हूँ जल, सूरज, चंद्रमा ओमकार में मही हूँ प्रत्वी की सभी पवित्र गंद अगनी और भुद्धी जीवियों का तेज तपस्यों का तप, धर्मों का पवित्र कर्म बल्वानों का बल और अलग-अलग समय कालों का भीज भी मही इस संसार के लोग संसारी कुनों के गुलाम है इसलिए मुझे नहीं जान पाते और वास्तों में तो ये संसारी कुन भी मेरी ही माया है मगर जो मनुश्य, इस मेरे ही माया जाल को तोड़ देता है वो मेरा हो जाता है माया जाल में फसे हुए मुर्ख लोग मेरी शरण में नहीं आपाते है कोई भी भक्त चार तरह से मेरी पुझा करता है कोई प्राप्ती चाहने वाला कोई दुख के संकट में याद करने वाला मुझे जानने की इच्छा रखने वाला या फिर मुझे बहले से ही जानने वाला लेकिन इन में से मुझे अत्यंद प्रेम करने वाला ज्यानी बहुत पसंद है ये चारो ही तरह के भक्त द्यावान होते हैं लेकिन ग्यानी पुरुस्तों मानों जैसे मेरा ही रूप हूँ और ग्यानियों में भी जो विट्टी मुझे बहुत सारे जन्मों से मांगता आया है वो म्रत्यू के पश्चात मुझे ही समा जाता है जो लोग किसी इच्छा पूर्ती के लिए अगर किसी द्युटा की भक्ती करते हैं तो मैं उन भक्तों की आस्ता उनी देवताओं में इस्थिर्प कर देता हूँ और वो भक्त उनी देवताओं को प्राप्त हो जाते हैं लेकिन यहें फन ज्यादा समय तक नहीं चाहिए और अगर कोई भक्त अगर किसी भी प्रकार से मेरी ही पूजा करता है तो उसे मैं अपना ही बना लेता है जो मुर्ख मुझे जन्म लेने और मनने वाला मानते हैं वो मुझे प्राप्त नहीं कर पाते मैं भूत कात, वर्तमान और भविश्य को पूरा जानता हूं जब किस्रद्दा रही दोग मुझे भी नहीं जान पाते जो भक्त इस सांसारिक भुह और माया को छोड़ कर छेष्ट कर्मों का आश्रन करके मेरी भक्ती करते हैं वो इस मरत्यू से मुक्त होकर मुझे ही समा जाते हैं तो दोस्तों आज के समय के हिसाथ से इस चैप्टर का मतलब आप इस तरह से निकाल सकते हैं जब आप अपनी लाइफ में कोई टार्गेट सेट करते हों तो आप टाइम बीटने के बाद टार्गेट को भूलने लगते हैं क्योंकि डिस्ट्रेक्शन्स बहुत सारे होते हैं जैसा स्री कृष्ण ने बताया कि माया जाल में फसा हुआ व्यक्ती भगवान को भूल जाता है ठीक वैसे ही कई बार बहुत मेहनत करने वाला गर्ती भी रहा से भटक जाता है और सोचने लगता है कि ये टार्गेट वर्गेट सब बेकार है लाइफ के मज़लों कल को पता नहीं रहूं या ना रहूं और इस तरह की लोगों को गीता में मुर्ग कहा गया जो इतना भी नहीं जानते हैं ये डिस्ट्रेक्शन तो खुद मेहनत करने वालों को आजमाते हैं कि ये इनसान उसमें उलज के रह जाएगा या इसको पार कर जाएगा और इस तरह से लगातार बिना बढ़के जो हालवर करता है उसी को सक्जिस मिलती है भागवद गीता के आठ्वे चेप्टर में आप जानेंगे कि भागवद क्या है और उनको कैसे प्राप्त किया जा सकता है देवता कौन है ये संसार कैसे चलता है और क्यों हमें आज से ही हाड़ वर्ट में लगना चाहिए अर्जुन बोले ये क्रिष्ण ये परम भरम क्या है आध्यात्म क्या है कर्म क्या है ये संसार क्या है और ये देवता कौन है इस संसार का फैसला कौन करता है और कोई योगी आपको कैसे पहचानता है श्री क्रिष्ण बोले भरम परम अक्षर है आध्यात्म जीवों का स्वरूप है कर्म भूतकाल का एक ऐसा त्याग है जिससे वर्थमान में परिनाम उत्पन्न होते है हमेशा उत्पन्न और अंत होने वाले का नाम संसार है जिनको शास्त्रों में परम पुरुष बताया गया है वही देृता है इस संसार का फेसला करने वाला मैं ही हूँ और जो भी पुरुष अपने अंतकाल में जिस जिस भाव को याद करता हुआ और अपने ध्यान को प्रकुटी में केंद्रित करके शरीड छोड़ता है तो वह उसी भाव को प्राप्थ होता है इसलिए मेरा इस्मरण करने वाले सदेव मेरे पास ही आते है इसलिए अरजुन तू भी मुझे में ही ध्यान रखके युद्ध कर जिससे की तू मुझे ही प्राप्थ होगा जो लोग हमेशा मुझे याद करते हैं वह बहुत आसानी से मेरे पास आजाता है और जो मेरे पास आजाता है उसके दुख और म्रत्यु चक्र समाप्थ हो जाते है ब्रह्मा का एक दिन एक हजार योगों का होता है और एक रात भी एक हजार योगों की होती है ब्रह्मा के दिन की सुबह में ही संपूर्ण संसार का निर्मान होता है और रात के आरमों में ही वह संसार फिर से ब्रह्मा में समा जाता है और हर दिन ऐसा ही चक्कर चलता रहता है लेकिन जो मेरे भक्त होते हैं वो जल्दी ही इस चक्कर से मुक्त हो जाते हैं अर्जुन अब मैं तुम्हें वह दो रास्ते बताऊंगा जिनसे होते हुए ही लोग या तो परमगती को प्राप्थ होते हैं या फिर इस संसार में वापस आते हैं जब सुर्य का प्रकास रहता है, शुक्ल पक्त होता है, और सुर्य उत्रायन में होता है, तब शरीर छोड़ने वाले कर्म योगी मेरे पास हमेशा के लिए आ जाते हैं। जब रात्री होती है, कृष्ण पक्स होता है, और सूर्य दक्सिनायन में होता है, उस वक्त पर कर्म योगी शरीर द्याग कर, परलोग में बहुत समय तक तरह तरह के आनंद सुक भोग करके, वापस जन्द लेते हैं, केवल एक योगी ही इस रहसे को जान कर, सब कर्मों के फल उसके लिए आपको बहुत हार्ड वर्ड करना पड़ें, क्योंकि जैसा स्रीक्रिष्ण ने बताया, कि ये संसार का चक्र बहुत बड़ा है, और लोग आते रहते हैं, और लोग जाते रहते हैं, लेकिन जिन लोगों को अपनी लाइफ में कुछ ऐसा करना है, जिसकी वज़ इसलिए ऐसा ना हो, कि आप लाइफ में सिर्फ सपने सजों के बेट जाओ, और ब्रह्मा जी की शाम हो जाए, भागवत गीता अध्यायनो, अध्यंत गुत ग्यान, भागवत गीता के 9 चेप्टर में हम जानेंगे, कि जब हम अलग अलग देवताओं की पूजा करते हैं, त उससे क्या होता है, इसी को हम प्रेक्टिकल लाइफ में लाकर भी जानेंगे, श्री कृष्ण बोले, कि हे अरजुन, अब मैं तुझे बहुत ही कुप्त और बड़ा ग्यान देने वाला हूँ, वह मनुश्य जो मुझे में सरदा नहीं रगए, वह इस संसार में बार बार द और अंकर नहीं है, मैं यह कर्म करते हुए भी इस कर्म के बंदन में नहीं बंदता, सब कुछ करके भी मैं नहीं मानता कि मैं कुछ करता हूँ, मेरी माय जाल में फसने वाले और मुझे नहीं समझने वाले मुल्ख लोग, और बेकार की आशा, और बेकार काम करने वाले जब तक उनके मानव जीवन के पुन्ने खत्म नहीं हो जाते हैं और जब उनके पुन्ने खत्म हो जाते हैं उनको वापस इसी प्रत्वी पर जन्व लेने आना पड़ता है किन्तु जो मुझ में मतलब परमेश्वर को ही सब कुछ मान कर अपने करम फल को त्याग कर निरंतर प्रेम करते हैं मैं उनके नाकेवल सभी आवश्चताएं पूरी करता हूँ बलकि उन्हें सदा के लिए मेरी शरण में भी लेता हूँ देवताओं को पूजने वाले देवताओं के पास पित्रों को पूजने वाले पित्रों के पास राक्षसों को पूजने वाले राक्षसों के पास और मुझे मानने वाले सदा बेरे पास ही आते हैं देवताओं पित्रों और भूतों को पूजने वालों का ग्यान सीमित होता है और उनको फिर से इस मर्ट्चू लोक में आना पड़ता है इसलिए अर्जुन तू भी अगर कुछ खाए, दान करे, तब करे और कर्म करे, तो मुझमे ही अरपन करके करने करने इस प्रकार से तू मुझको ही प्राप्त हो जाएगा मेरे लिए प्रिये और एप्रिये सब बराबर है यहां तक कि अगर कोई बहुत ही दुराचारी हो, चाहे इस तरी पुरुष हो चाहे राजा या भिखारी भी हो, तो वह भी मुझमे आ सकत होकर इस बरी सागर से तर जाता है इसलिए अगर तू भी मुझमे समर्पित रहेगा, तो मुझे ही प्राप्त करेगा दोस्तो जैसा कि श्रीक्रिशन ने कहा, कि जो जिसकी पूजा करता है, मैं उसको उसी से जोड़ देता हूँ दोस्तो इस बात का बहुत गहरा मिनिन है हम जिस तरह के इंसान के साथ समय विताएंगे, टाइम बीटने के बाद में हमारी थोर्स पर गी उसका असर होसर होता है इसलिए निगेटिव थोर्स पारे लोगों से दूर रहना चाहिए और जो लोग पॉजिटिव रहते हैं, जिनकी जिन्दगे में कुछ करने का मकसद है, उनकी रेस्पेक्ट करनी चाहिए क्योंकि आज बले ही वो कुछ ना हो, लेकिन जैसा भगवान ने कहा, कि जैसी भावना हो, वैसा नतीज आती है, तो उस प्रकार से सही रास्ते पर चलने वाले एक दिन मंजिल तक पहुँची जाते हैं भागवत गीता अध्याइदस, भगवान की महीमा भागवत गीता के दस्वे चैप्टर में, आप भगवान के द्वारा यह जानेंगे, कि क्या भगवान का कोई रूप है, भगवान कहां किस किस रूप में रहते हैं, वैसे तो आपने बहुत बार सुना है, कि भगवान ऐसे है, भगवान वैसे है, यहां है, वहां है, हर और मुझसे प्रेम करता है इसलिए अब मैं तुझे अधर counterparts मेरे जन्म और जन्म को कोई नहीं जानता लेकिन जो यह जानता है कि मैं कभी नहीं जन्म लेने वाला हूँ, और कभी नहीं मरने वाला हूँ, वही सबसे बड़ा ज्यानी है ग्यान और मुर्कता, सत्य और जूँट, सुख और दुख, मन और बुद्धी, रचना और नाश, हीरती और अप्मान सहीन सभी भाव, वास्तों में मैं ही तो हूँ, इस संसार में जहां जहां जिसकी धी पुजा होती है, वह वास्तों में ही हूँ, जो लोग मुझ में मन और प्राणों को अरपन करते हैं, उनके ग्यान के अंधकार को, मैं ही ग्यान के उजाले से रोशन करता हूँ, इस पर अरजुन बोले, ही है क्रिश्न, आपने जो अभी तब खुद के बारे में बताया है, उन सब बातों को मैंने मान लिया, लेकिन आपकी बाते मेरा और पर का कोई अंध नहीं है, लेकिन फिर भी मेरी जो भी जानकारी तेरे लिए जानना जरूरी है, उससे मैं तुझे बताऊँगा, अरजुन सभी समय मुझसे ही बने है, भूत, वर्तमाद और भविशेवी मैं ही मैं हूँ, मैं ही विश्नु, तूरिये और चंद्रमा हूँ, बैदों में सामवे, देओं में अंद्र, और इंद्रियों में मन, जीओं में आत्माद, परवतों में सुमेर, रुद्रों में शंकर, वस्वों में अगनी, और धन दोलत में कुबेर भी मैही हूँ, जल में समुस्र, ग्रहों में बहस्पती, अडे रहने बालों में पहाड, देवर्शियों में नारद, पैडों में पीपल, हातियों में एरावत, मनुश्यों में राजा, गायों में काम धेन, सर्पों में सर्पराज, नागों में शेषना, राजाओं में यमराज, गणनाओं में गणित, पक्षियों में गरूर, योध्धाओं में श्रीराम, समुद् नदियों में गंगा, विध्याओं में ब्रह्म विद्या, विवादों का दुन्ने, अक्षरों में ओम, कालों का महाका, मंत्रों में कायित्री, महीनों में मार्क्षी, रितों में बसंत भी केवल मैं ही हूँ, छलों का जुआ, जीतने वालों की विजय, निश्चे करने वालों पूरा जानना तेरे लिए किसी काम का नहीं है बस तू इतना जान ले कि ये संसार तो मेरे एक छोटे से अंसमात्र से ही चलता है दोस्तों इस चेप्टर में आप जान गए होंगे कि ऐसी कोई जगह नहीं है जहां पर भगवान ना हो और श्री कृष्ण ने यहे भी कहा है कि अरजुन को ना तो इश्वर को पूरा जानना जरूरी है और ना ही वो पूरा डिटेल में जान पाएंगे दोस्तों इसको आप अपनी लाइफ में इस तरह से रिलेट करो कि जैसे बगवान ने कहा कि मैं अनन्त हूं और तू उतना ही जान जितना तेरे लिए जरूरी है ठीक उसी प्रकार से आपको भी अपनी लाइफ में उन चीजों में अपनी एनर्जी और टाइम वेस्ट नहीं करना जाहिए जिनको जानना आपके लिए जरूरी नहीं होता सिर्फ आप इतना ध्यान रखें कि ऐसा कौन सा नौलिज है जो आपको अपनी मंजी तक पहुंचाएगा भागवत गीता अध्याग्यार भागवान का अनन्त रूर्ण भागवत गीता के ग्यार हो चैप्टर में अवश्य अर्जू परंतु तु इन मानों की आँखों से यह सब नहीं देख पाएगा इसलिए मैं तुझे यह सब देखने के लिए दिल्वे आँखे देता हूँ इसके बाद जो अर्जू ने देखा वह वास्तों में कल्पना से परे परे था भगवान का ना तो कोई आरंब था ना कोई मद्य था और ना कोई अंत था परंब्रह्म से इतना प्रकास निकल रहा था जितना हजारों सूरत से भी नहीं दिकल दखता अर्जू ने बहुत तरह के संसारों को श्री कृष्ण में समाहित देखा अर्जू ने हाथ चोड़ते हुए श्री कृष्ण से कहा हे परंब्रह्म मैं आपके शरीर में सबी देवों को सब मनुश्यों को देख रहा है लेकिन आपके शरीर का ना तो कोई आरंब दिक रहा है ना कोई मत्य है और ना ही कही अंत आप में हरत रहे के अस्त्र हस्त्र है हरत रहे के प्रकास और सूर्य है त्वर्ग और धर्टी के बीच का पूरा आकास मानो आप से ही भर गया है कई देवता के संहूँ आप में प्रवेश कर रहे है कई आपकी वंदना कर रहे हैं तो कई लोग भई भीद होकर हाथ जोड़े खड़े हैं आपके अनंत हाथ पेट आँखों मुह वाले रूप को देखकर समस्त स्रश्टी सहीत में बहुत व्याकुल हो रहा हूँ मैं पांडवो कोर्वो की संफून सेना के महान युद्धाओं को अंत होकर आप में जाता हुआ देख पा रहा हूँ आपके अनेक तरह के उग्र रूप इस संफून ब्रहमांड को बहुत उज़ा दे रहा है एक क्रिश्न इतने रूपों में आप कौन से हो मैं आपको पहचान नहीं पा रहा हूँ इस पर क्रिश्न बोले मैं हर जगय है और मैं ही समय हूँ इन सेनाओं के योध्धाओं को नष्ट करने के लिए परकट हूँ इन सब योध्धाओं की मौत में पहले ही लिख चुका हूँ तू तो सिर्फ इनकी मौत का कारण है मारने वालत तो स्वयम मैं ही हूँ इस पर अरजुल वहवीत लेकिन गदगद होकर बोले हे बगवान आपका यह रूप देखकर अब मुझे पता लगा कि क्यों योगी, महरसी, देवता जैसी आत्माएं आपका पूजन करती है आप तो सत्य और असत्य से भी परे है आपके इस रूप का वर्णन करने के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है आप ही इस जगत के पालन करता और विनाशक हो आपको कोटी कोटी नमस्कास, आपको कोटी कोटी नमस्कास, आपके लिए हर दिशा से नमस्कास क्योंकि आपका कोई आदी नहीं है, मद्य नहीं है, और अंत भी नहीं है हे प्रभू, मैंने जाने अन जाने में, आपको भाई, प्रिश्न, मित्र कहा है और कई बार लोगों के सामने आपका मजाग भी उड़ाया मुझे आपकी सत्य का पता नहीं था इसलिए अगर संभव हो तो मुझे ख्षमा कीजी मैं आपकी वंदना करता हूँ पिता जैसे पुत्र को और सखा जैसे सखा को ख्षमा कर देता है वैसे ही आप भी मुझे ख्षमा करें आपकी इस रूप को देखकर मैं खुस भी हो रहा हूँ और भैबीत भी हूँ इसलिए अब करपा करके आप अपना प्रसिद्द चतरवुज विश्नु रूप दिखाईए मैं आपको मुकुट, चक्र और गदा के साथ देखना चाहता हूँ इस पर स्रीकृष्न बोले कि अरजुन मैंने तेरे आगरहे पे वह रूप दिखाया है जिसको आज तक कोई मनुश्य नहीं देख पाया है और नाहीं देख पाया है मेरे इस रूप और अनंत आकार को देखकर तू व्याकुल भी ना हो और पागल भी ना हो और अब तेरी इच्छा अनुसा तू मेरा चत्रभुजी रूप भी दे इस परकार से श्री भगवान ने अपना चत्रभुजी रूप दिखाकर अर्जुन का साहस बनाया है और अनंत रूप से उत्पन हुई व्याकुलता भी दूर करी इस पर अर्जुन बोले कि हे क्रिश्न अब मैं आपकी इस रूप को देखकर फिर से शांत हो गया हूँ क्रिश्न बोले अर्जुन जो चत्रभुजी रूप तुमने अभी देखा है वो बड़ा ही दुरलब है और इसको देखने के लिए देवता भी तरस्ते है यह चत्रभुजी रूप किसी भी यग्य, दान, तप और वेट से देखा जासा है प्रन्तु अर्जुन जो तेरी तेरे है मेरा परमभक्त है कर्तव्य परायन है वासना और बेर रहित है वह अंत में मुझे ही प्राप्त होता है इसलिए मैंने यह रूप तुझे दिखाया दोस्तों गीता के इस अत्याइज़ आज के टाइम में यह सीख सकते हो कि अगर हम अपनी महनत के रास्ते पर सही है तो कई बार हमें अपनी सफलता को पाकर विश्वास नहीं होता हमें पता ही नहीं लगता कि हमने इतनी महनत कर लिए और जब सफलता आती है तब भी लगता है कि ये तो बहुत बड़ी है मैंने इतनी मेनद तो की ही नहीं थी और दोस्तों यही महान लोगों का एक गूल भी है वो मेनद करते हैं लेकिन उनको यह भी हावास नहीं रहता कि वो कितुनी मेनद कर रहे हैं यह उनके बड़पन को दिखाता है दोस्तों गीता के बारहवे चेप्टर में हम जानेंगे कि अपने गोल्स पर कैसे अडिक रहें एक स्टूडेंट को क्या करना चाहिए अर्जुन ने कहा कि हे भगवान आपको क्या मानकर पूजना यादा अच्छा है रूप या फिर निराकार श्री कृष्ण ने कहा जो भगवान को एकागर करके रद्दा से युक्त होकर मुझ सगुन रूप परमिश्वर को बचते हैं वह मुझे योगियों में श्रेश्ट लगषते हैं परन्तु जो भगत अपनी इंद्रियों को वश्मे करके मन भुद्धी से परेक मेरे अभिनाशी रूप पर ध्यान लगाते हैं वह मुझे ही प्राप्ध होते हैं जो भगत अपने करमों को मुझे मैं अरपन करके मेरा चिंतन करते हैं वो भी मुझे ही प्राप्त होते हैं इसलिए तु मन को मुझे में ही लगा और अगर तेरे लिए मन को वश्मे करना संवव नहीं है तो तु योग द्वारा मुझे को प्राथ करने का प्रियत्म कर जिसके क्रोध और सभी द्वे समापत हो गए है वह भक्त मुझे बहुत पसंद है अगर तु मन को रोकने के अभ्यास में भी ऐस अफल है तो तु मेरे लिए ही कर्तवे पराइन हो जाओ और कर्म फलका त्याद कर दे अभ्यास से ग्यान सरेष्ट है ग्यान से मुझ परमेश्वर का ध्यान सरेष्ट है और इस ध्यान से भी श्रेष्ट है सभी कर्मों के फलका त्याद करना जिससे तुरंद ही शांती निंती है जो व्यक्ति हर तरह के सुक्तुख चस्त्र और मित्रभाव लाबहानी, मुहे और इच्छा हर तरह के मौसम से मुप्त है और सभी प्राणियों को बराबर देखता है और जो अपने मन और इंद्रियों को पूरी इच्छा शक्ती से वश्मे किये है वही पर्मानद के लिए श्रेष्ट है जो निंदा और प्रसंसा को एक समान समझता है जो किसी भी इस्थान पर किसी भी भोजन के साथ रह सकता है वहे भक्त मुझे श्रेष्ट लगता है और उनमें भी जो निस्काम भाव से अपना कर्म और मेरी सेवा करते है वहे मुझे अतिप्रिय है दोस्तों इस शेप्टर में बताया गया है कि आपको अपने खुद के पुराने अनुमों से सीखना चाहिए एक स्टुडेंट को या एक उस इंसान को जो अपनी लायक में कुछ बड़ा करना चाहता है उसको कम खाना चाहिए और हर तरह के एमोशन में सिर्फ यह सोचना चाहिए कि खुद का सबना कैसे पूरा करना यह भागवद गीता सार आप यूटूब के जीत फिक्स चैनल पर सुन रहे हैं भागवद गीता अध्याय तेरह चेत्र चेत्र किर्प के भागयोग भागवद गीता के तेरहवे चेप्टर में हम जानेंगे कि किस तरह से हमारे एक्षन से रिजल्ट बेदा होता है श्रीकिष्ण ने कहा कि ये शरीर एक छेत्र की तरह है और जो इसको जानता है उसको ख़टरगे गहते हैं छेत्र मतलब खेत जिस तरह से खेत में जैसा बीज डालते है वह उसी प्रकार का सही समय आने पर फल देता है उसी तरह जीवन में भी जिस तरह का करम फल का बीज मनुश्य डालता है वही बीज समय आने पर उसी प्रकार का फल देता है इसलिए इस शरीर को ख्षेत्र कहा गया है यह ख्षेत्र और ख्षेत्रग्य का ग्यान बहुत विद्वानों द्वारा बहुत तरीके से कहा जाता है और इस ग्यान में पांच महाभूत यानि कि प्रत्वी, अगनी, जल, वायू, आकास को मिलाकर मन, बुद्धी, एहंकार और सभी इंद्रीन भी सामिल है इसके साथ साथ इसमें सुख दुख, चेतना, शरीर, धेरिये और विकार भी सम्मील है अब परंभ्रम को प्राप्त कराने वाला ग्यान क्या है, यह मैं तुझे बताऊँ पर मनुस्य में कोई भी खुबी होने पर, उसमें किसी तरह का धमर्ड नहीं होना चाहिए किसी भी प्राणी को सताना नहीं चाहिए, दूसरों की प्रतिक्षमा भाव होना चाहिए, गुरू की सेवा की जानी चाहिए, मन और वानी में सरलता होनी चाहिए, मन और समस्तिंद्रियों पर पुरा वश होना चाहिए, किसी भी तरह के भाव में नहीं बहना चाहिए, संता जीवन साथी, घर और धूमे मोहे नहीं होना चाहिए, अच्छे और बुरे में भी मन और बुद्धी की इस्तिता होनी चाहिए, वासना वाले लोगों से दूरी होनी चाहिए, एकांत वास में मन का शुद्धी करन करना चाहिए, मुझ पर मेश्वर में पूरी तरहें से समरप वह सभी सजीवों और निर्जीवों में है वह दूर भी है और पास में भी लेकिन फिर भी जानने में नहीं आता वह ब्रह्मा की तरह जीवन उत्पन करता है विश्णु की तरह पालन करता है और शंकर की तरह विनास भी करता है वह अलग-लग कालों में होते हुए भी एक जैसा लगता है और एक ही काल में भी अलग-लग तरे का होता है वह माया का भी महा माया है परम भर्मों से भी परम है और सब प्राणियों के साथ उनके हृदे में निवास करता है परंतु इसके बाद भी यह जानने की योगे है हे अर्जुन इस प्रकर्ती और पुरुष का भी कोई आरम नहीं है क्योंकि प्रेम और भेना और तीनों तरह के गुन अर्थार्थ, सत, रज और तम् भी प्रकर्ती से ही आते कारिय और कारियों को करने वाली इंद्रियां भी प्रकर्टी से ही उत्पन होती है प्रकर्टी से जन्मा मनुष्य प्रकर्टी के ही गुनों को भोगता है और इन ही गुनों के भोग के अनुसा ही उसका जन्म और मरण तय होता है इस तरहे से जो भी मनुष्य इस पुरुश और प्रकर्टी के ग्यान को जानता है, वह कर्म करता हुआ भी मुझे प्राप्त होता है, और मुझ परमात्मा को हर मनुष्य अपने अलग अलग तरीके से पासा है, किन्तु जो बंद बुर्ती होते हैं, वह तो इस ग्यान को सुनक और मेरी प्रकर्टी जान कर ही मर्टी लोग से मुक्त हो जाते हैं जो मनुष्य सभी कर्मों को प्रकर्टी से ही होने वाला मानता है वह अपनी आत्मा को अकरता समझ कर इस भव सागर से पार हो जाता है हे अर्जुन जिस तरह से आस्मान का पधार्ट काफी पतला होता है और इसे लिए वो दूसित नहीं होता उसी परकार से यह आत्मा शरील में सुक्समता से रहती है जिस से यह कभी दूसित नहीं होती इस प्रकार से प्रकड़ती, पुरुष और चेतना के ग्यान से तू भी मुझ परम्धरों को प्राप्त हो जाए। दोस्तों इस चैप्टर में यह बहुती बारी के से बताया गया है किस तरह से हमारे ही कामों से हमें तकलीफ या खुशी मिलती है। मान लीजी, हमारा शरीफ खेट की तरह है और हम हैं इसके किसान, अब हम जो भी इस खेट में बोएंगे, फल भी उसी बीज के अनुसार हमें बहुशे में जाकर मिलता है, इसलिए यह हमारे आज के एक्शन्स पर ही डिपेंड करता है कि हमें फूचर में क्या मिलने वाला है। भागवत गीता, अध्याई चोध, प्रकरती के तीन गुन, दोस्तो भागवत गीता के चोधवे चेप्टर में हम जानेंगे कि किस तरह से हमारा सौड़ा हो और यह संसार तीन गुनों में बटा हुआ है। श्री कृष्ण बोले, हे अर्जिन, अब मैं तुझे संसार के उन है और यह ग्यान और सुक से जोड़ता है। रजो कुन कामना और आसक्ति से उत्पन होता है, जो की कर्म और उसके फल में बाहन दता है। तमो गुन मनुष्चे को भोग विलास, आलस से और नित्रा में बाहनता है। जिस पल मन में शांती और ग्यान बढ़ा हुआ लगे उस समय यह माना चाहिए कि सत्वोगुन बढ़ रहा है जिस पल मन में लालच और स्वार्थ का आभास हो उस समय रजोगुन बढ़ता है और तमोगुन वाला प्राणी अगले जने जने गीट पतंग बनता है सात्विक कर्म का परिणाम है सुख राजस कर्म का परिणाम है तुख और तामस कर्म का परिणाम अज्यान होता है जो व्यक्तिस बात को जानता है कि यह तीन गुल ही उससे सब काम करवाते हैं तब वो है अपने कर्टावन से और इस संसार से मर्थ हो जाता है और इस तरह से सोने, पत्थर और मिट्टी को एक जिसा समझने वाला मनुश्य परंब्रम अर्थाद मुझे प्राफ्थ हो जाता है दोस्तों यह तीन परकार सात्विक, राजस और तामस हमारी डेली लाइप में बहुत यूसफुल है अगर आप महनत करके कुछ उम्मीद नहीं करोगे तो आप हमेशा खुस रहोगे अगर आप किसी अच्छे रिजल्ट की काम ना करके महनत कर रहे हो तो कोई गारंटी नहीं कि खुशी होगी या दुख होगा अगर आपने किसी का नुकसान करने के लिए कर्म किया है तो यह निश्चित है कि किसी ना किसी जमय आपको ही दुख मिलेगा दोस्तों गीता के पंद्रवे चेप्टर में बताया गया है कि किस प्रकार से यह दुनिया एक इल्यूजन है और कैसे हम इसमें उलचकर रह जाते है श्री कृष्ण बोले कि यह संसार बर्गत के एक उल्टे पेड़ की तरह है जिसकी जड़े उपर है वो डालियों पत्ते नीचे की तरफ पत्तियां वेदों को दिखाती है पत्त में नई कौपले मनुष्य की इच्छाओं को दिखाती है यह पेड़ हर दिशा में इस तरह से बड़ा रहता है कि ज्ञान के अव्हाओं में मनुष्य इसमें उलचकर ही रह जाता है और जो इस पेड़ के रह से वो जान लेता है वह परंब्रह्म को प्राप्थ हो जाता है इसलिए इस माया वाले जीवन रुपी बर्गत के पेड़ को ज्ञान की कुलहाडी से काट कर उचिदी योग का पालन करके उस परंब्रह्म को ढूगना चाहिए और जिसका मान, मोह, सम्मान, अप्मान सब इनष्ट हो गए है और भुद्शिय को अप्रिस इससे मुक्ति पासकता है और मुक्ति पाकर जिस परंब्रह्म को वे पुरुष प्राप्थ होते है उसको कोई भी सुरजरोशन नहीं कर सकता क्योंकि वह ए मेरा परंधाम है हे अरजुर। इस मानव शरीर में आत्मा मेरा ही अंस है और यहां आत्मा ही मल्क्ट्यू के बाद दूसरे शरीर में चलियाती है यह शरीर कान, आख, तवचा, जीब, नाग और मन से ही इन हिंद्रीों का और वास्नाओं का सेवन करता है और यह क्यों ग्यानी जानी जानते हैं इस संसार में शरीर नाश्मान है और आत्मा अविनाशी है और इन सब में सबसे श्रेष्ट है परमात्मा जो कि सब लोकों का पालंपोशन करता है इसलिए मैं ही फुरुशोत्तम हूँ दोस्तों इस चैप्टर में हमने देखा यह हम जिन्दगी में बहुत बार उस चीज के पीछे बागते हैं जिसको हासिल करके भी हमारी इच्छा खतम नहीं होती है हम जितनी इच्छाएं पूरी करते हैं उतनी ही और बढ़ जाती है इसलिए उस इंसान को जिसको लाइक में कुछ बढ़ा करना है उसको अपने डिटर्मिनेशन से उन इच्छाओं के जाल को काट देना है तभी वह इस इलूजन वाले ट्री से परमात्मा को यानि कि आपकी पर्सन लाइफ के केस में सक्सेस को ढूंग पाएगा भागवत गीता अध्याए सोले है दो सब्भाव दोस्तों गीता के सोले होई चेप्टर में बताया गया है कि मनुश्चे के कौन से दो नेचर या बिहेवियर होते है श्री कृष्ण बोले पहले मैं तुझे देविय स्वभाव के बारे में बताऊंगा कभी भै ना करना अपने मन को शुद्र रखना हमेशा परमात्मा को ही याद करना इंद्रियों को वश में रखना धर्म गरंतों का पाठ करना किसी भी जीव को कष्ट नहीं देना हर तरह के भाव में सम रहना हर जीवात्मा को बराबर समझना कभी क्रोध और मोहना करना शमा करना धेरिये रखना और यहां तक की अपने ही दिनों का भी अभिमान नहीं करना देविय स्वभाव है अब मैं तुझे असुरी स्वभाव बताऊंगा घमंड, क्रोध, सांसारी का सकती नफरत, अग्यान, वासनाए, आशाए करना और शरीर को इंजरियों के वश्में रखना असुरी स्वभाव है असुरी स्वभाव वाले नातों समान से बात करते हैं और नहीं सकते बोलते हैं भूरे कर्मों से जिनका स्वभाव पूरी तरह से नष्ठ होकर बुद्धी मन हो चुकी है और जो इस संसार में सिर्फ मास का कारण ही बनते हैं इन व्यक्तियों की इच्छाएं कभी पूरी नहीं होती उन व्यक्तियों का सुक, सिर्फ इंद्रियों के सुक तक ही सीमित, वह हमेशा और अधिक वस्तुए प्राप्ट करने में ही लगे रहते हैं, वह हर काम को करने वाला खुद को ही मानते हैं, वे सिर्फ दिखावे के लिए ही धर्म और दान करते हैं, देविये स्वभाव से मुत तीन द्वार है इसलिए इनको जितना जल्दी हो छोड़ देना चाहिए जो भी मनुश्य इन तीनों नरग के द्वारों को छोड़ देता है वह तो फिर मेरे ही आश्रे में आता है इसलिए है अरजुन तू शास्त्रों सही इस देविय स्वभाव को प्राप्त करके आगे बढ़ता है दोस्तो इस चैप्टर का मेनिक तो आपको आसानी से समझ में आही गया हो आखिर में जो तीन नेगेटिव एक्टर्स बढ़ाए गया है वासनाए गुस्सा और लोड यह सबसे बड़े दुश्मन इन से ज़रा बचके रहना भागवत गीता अध्याई सत्रा श्रद्धा के रूफ दोस्तो गीता के सत्रों है अध्याई में आप जानेंगे कि कर्मों को, भोजन को, यग्ये को, तपको, ज्यान वगेरा को कौन से तीन भागु में बाटा गया है अर्जुन बोले, एक क्रिश्न, जो मनुष्य सत्रों को छोड़ कर देवों की पूजा करते हैं वो क्या है, सात्विक, गाजस या तामस क्रिश्न बोले, हे अर्जुन, जो व्यक्ति देवों को पूजते समय, जिस तरह का विचार रखते हैं वे उसके हिसाथविक, राजस या तामस बहते हैं सात्विक लोग देवताओं को पूजते हैं राजस यक्ष और आक्ससों को और तामस प्रेदों को जो मनुष्य सास्त्रों से दूर रह के भी, मन से खटी निल्ले लेता है और कर्म करता है, और कर्म को ही तब मान करके करता है, वह भी इस संसार से मुटते होते हैं, जिस तरह से भोजन भी साथविक, राजस और तामस होता है, उसी तरह से यग के तब और दान भी तिन तिन परकार के आते हैं, फलों से किया गया भोजन साथविक होता है, राजस यग्यों में, शास्टर・ विधी से नियद और फल की अच्छा रहित किया गई यग्य एकवल पृल। प्राथिक को ध्यान में रखकर किया गई यग्य राजस यग्या सास्तों के दृूत दृूत दृूत, दान रहितgewár गई यग्य तामस यग्या इसी तरह से तपों में ऐसा तप जो फलो की इच्छा से रहीद हो सात्विक तप कहलाता है किसी वस्तों की प्राप्ति के लिए किया गया ये राजस तप कहलाता है और किसी की हानी करने के लिए किया गया तप तामस तप कहलाता है इस प्रकार से दान में, बिना खुद को श्रे दिये, जिसको जो आउशकता हो, वहे दान कर गया जाए, वो यह समझा जाए कि दान ही कर्तब्य है, वहे दान साथ्विक दान कहलाता है, जैसे कि भुके को खाना किलाना, वस्तरहिन को वस्तर पहनाना, अकाल ख्यत्र में अन्न जो दान उसके फलों को द्रश्टी में रखते, खुद का मान बढ़ाने के लिए, स्वर्ग की प्राप्ति के लिए, और दान के बदले में वापस प्रत्युपकार की चाहर्च दिया गया हो, वहे राजस्त दान कहलाता है, जो दान बिना सम्मान के, किसी को अपमान करके, ब मुझे में विलीन करता है, दूस्तों, इस चैप्टर में आपने सुना, यह हर करम के तीन परकार होते हैं, और इन करमों को करते टाइम, आपके मन में जैसे भाउना या जैसा मकसल होता है, उसी तरह से आपको फंदा है, और ये तीनों परकार है, सत, रज, और तम, सत सबसे अच्छा माना गया है, तम सबसे गिराओवा माना गया है, सत का मतलब है आप जो भी काम करें, महनत करें, उसमें एकदम इमोस्टिली स्टेबल होकर, बिना उस काम की रिजल्ट के बारे में सोचे, बिना उस काम को करने का क्रेडिट लिए, खुद के मन की शुदुता और संसा करने का, यही मैन रिजन है, कि हम उसके रिजल्ट के बारे में सोच सोच कर परिशान रहते हैं, इसलिए दोस्तों, आप भी सत के इस रास्ते पर रहने की कोशिक करें, भागवत गीता, अध्याय 18, उपसहार, दोस्तों, गीता के 18 और आखिरी चेप्टर में हम जानेंगे, क पूरे गीता गरंथ का निचोर भी, आपको इसी चेप्टर में मिल जाएगा, इसलिए आपको इस चेप्टर को लाश्ट कर ध्यान से सुनना चाहिए, अर्जुन बोले, हे क्रिश्न, मैं त्याग और सन्यास के बारे में जानना चाहता हूं, श्री क्रिश्न ने उस्तर दिय कि अर्जुन इस संसार में कुछ लोग कर्मों के फ़लों को छोड़ने को त्याग कहते हैं, और अगर कर्मों को ही त्याग दे, तो उसको सन्यास कहते हैं, कुछ लोग सभी कर्मों को दोश भरे और सभी दुखों का कारण मान कर उनका त्याग करने के लिए बोलते हैं, और क क्योंकि यह त्याग भी तीन तरह का होता है साथविक, राजस और तामस यग्य, तप और दान ये तीनों त्याग के योगे नहीं बल्कि फल की इच्छा के बिना किया गया यग्य, तप और दान यही साथविक त्याग करे जाते है मतलब जो शास्तों में दिया गया कर्म और धर्म, जिसमें फल और असकती ना हो, उसको साथविक त्याग कहा जाता है कोई मनुश्य अगर सबी कर्म को यह समझकर त्याग दे, की यह कर्म ही दुखों का कारण है, तो यह त्याग राजस त्याग कहलाता है किसी अंद्य मोहों के कारण अगर किसी कर्म का त्याग कर दिया जाए, तो त्याग को तामस त्याग कहते हैं, जो व्यक्ति किसी भी काम से ना तू प्रेम करता है, और ना ही नफरत करता है, ऐसा वो धिमान व्यक्ति ही सचा त्यागी है, मनुश्य शरीर कितना भी प्रियास कर लेकिन वो फिर भी पूरी तरह से कर्म को नहीं छोड़ सकता, जैसे की सास लेना, इसलिए कर्मों के फलों को छोड़ देना ही सता त्याग होता है, जो लोग कर्म फलों का त्याग इस संसार में नहीं करते हैं, उनके कर्म फनबत्यों के बाद भी उनका पीछा नहीं छोड़त ग्याता, ग्यान, और केय, ये तीन प्रकार की कर्म प्रेडना है, कर्ता, कारण, और क्रिय, ये तीन तरहे के कर्म संगरे है, अरजुन, ग्यान, कर्ता, और कर्म, ये तीनों भी तीन तरहे के है, जिस ग्यान में परमात्मा को अमर और अनन्द माना जाता है, वह ग्यान साथव जिस ग्यान में परमात्मा को अलगलग समयों में अलगलग नामों से जाना जाता है वह राजस ग्यान है और जो ग्यान सात्विक ग्यान और राजस ग्यान के बाहर है वह तामस ग्यान है जो कर्म श्रद्दा रहीत और फल की इच्छा के बिना किया जाता है वह सात्विक कर्म क कुछ पाने के लिए किया जाता है वह राजस है और जो कर्म किसी का नुकसान करने के लिए किया जाता है वह तामस कर्म है इस प्रकार से सात्विक कर्म करने वाला सात्विक करता राजसी कर्म करने वाला राजसी करता और तामसिक कर्म करने वाला तामसिक करता कहलाता है इस तर स्विक, राजस और तामस होते हैं हे अर्जन, सुक भी तीन तरह के होते हैं बिना किसी कर्म फल के, परम ब्रह्म में ध्यान लगा कर मिलने वाला सुक साख्विक सुक होता है बल, बुध्धी, शक्ती, राज्य इत्यादी की प्राप्ती राजस सुक है नीन, अलस से और वासना इत्यादी तामस सुक है इस पूरे ब्रहांड में इन तेनों परकार के अलावा और कुछ भी नहीं है हे अर्जन, ब्रहामण, छत्रिय, वैश्ट और शूर्ष, इन चारों के कर्म इनके गुणों के आधाया पर बाटें गया है अपनी मन और इंद्रियों को वश में रखना, सभी प्राणियों का भला करना, धर्म का पालन करना, बिना करता भाओ के कर्म करना, परमात्मा में धान लगाना, ये सब गुण जिसमें होते हैं, उसको ब्रहामण कहना चाहिए बल, बुद्धी, दान, भीरता, शासन, ये सब खशत्रिय के कर्म है, खेती, व्यापा, रित्यादी, वैश का काम है, तथा इन सब वर्नों की सेवा करना, शुद्र का कर्म है, ये अर्जुन, दूसरों के धर्म और कर्म से तो अच्छा है, बले ही कम गुणों वाला हो, ले इस तरीके से कोई रक्ती भगवान को पा सकता है, वहाए अब में तुस्ते सारांस में कहूंगा, हमेशा और हलका भोजन करने वाला है, अपने देश का धर्म निभाने वाला है, इच्छाओं का त्याक करके, एकांत में ग्यान का ध्यान करने वाला है, मन, वानी, शरीर को इसमें रखने वाला है, लाब हानी, सजीव निर्जीव, मित्र सत्रू, इन सब को बराबर समझने वाला है, घमंड, बल, मोहरहित, और शांती सही भगवान से अनंत भंती प्रेम करने वाला है, सदा के लिए मेरे पास आजाता है, इस तरह का प्रमयोगी, ना तो को याशा क करता है, ना ही स्वयम को या दूसरों को दोस्त देता है, और ना ही दुक और सुक में विजलित होता है, इस तरह का प्रमयोगी, सब कर्म करता हुआ भी, स्वयम को करता ना समझकर, मुझ परमात्मा को ही कर्म करने वाला समझता है, हे अर्जी, इस तरह से तू भी इन बातो से बटक जाएगा और नश्ट हो जाएगा हे अरजुन तेरे अंधर भी मैं ही हूँ इसलिए तू सब मोह जोड़कर और इस माया से बाहर निकल कर अपना कर्म और धर्म युद्ट कर इसी से तू मुझे भगवान के धाम में मुच्छा इस्थान प्राप्त करेगा अरजुन मैंने पूरे रहस्यमई और गोफनी एग्यान तुझे अच्छी तरह से बता दिये हैं फिर भी तू अब जो समझ कर करना चाहे वैसा करना लेकिन अरजुन तू मुझे बहुत ही प्रिये है इसलिए मेरा ही भक्त बन और मुझे ही सदा प्रणाम कर मैं प्रदिग्या करता हूँ कि ऐसा करने से तू मेरे ही पास आएगा फिर भी यदि तुझे ऐसा लग रहा है कि तू पाप करने जा रहा है तो जब तू मेरी ही शरण में आ जाएगा तो मैं तेरे पूरे पापो को माफ कर दूँगा, इसलिए तु दुखे मत हो, और अर्जुन तु इस दिवे ग्यान को उस वक्ती से मत कहना, जो इसको सुनना नहीं चाहता, या भक्ती और कर्म नहीं करना चाहता, या परमात्मा में दोश निकालता, पर अर्जुन तु जिस है बता, क्या तेरा अग्यान मिट गया है, अर्जुन उप्षर बोले, हे परमब्रम स्री क्रिश्न, मैंने आपका संपूर्ण ग्यान अपनी बुद्धि में बिठा लिया है, और अब मैं स्थिर हूँ, और जैसा आपने मार्द्रशन किया है, मैं ठीक उसी प्रकार से, अप केवल पूरी प्रोब्लम सोल हो जाती है, बलकि उसे चीने का, अपने सपनों को हासिल करने का तरीका भी पता लग जाता है, कुछ लोग ये भी बोलते हैं, कि गीता ग्यान सिर्फ हिंदू धर्मों का गरंत है, जबकि भगवान ने खुद कहा है, कि व्यक्ति, जाति और धर प्रोब्लम से नहीं, गुनों से ब्रामन होता है, और इस भागवत गीता पर सभी मनुश्यों का बराबर है, आज की ये दुनिया कर्म ग्रमी है, कर्म और महनत का सित्तान सथ के लिए एक होता है, इसलिए आप सब लोग इस गीता ग्यान को बार बार सुने, हर एज के पुर